देखिए क्लास नाइन की एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है classify the following numbers are rational और इरेशनल। हमें क्वेश्चन नंबर नाइन में कुछ नंबर्स गिवन हैं और इन नंबर्स को हमें ये देखना है कि इन नंबर्स में से कौन-कौन रैशनल है और कौन-कौन इरेशनल है। तो देखिए सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसमें है अंडर रूट ट्वेंटी थ्री। देखिए रूट वाले वो नंबर रैशनल होते हैं जिन नंबर्स का रूट फाइंड हो सकता है, यानी कि जिनका रूट निकल आता है, ठीक है। जैसे रूट फोर होता है, रूट फोर का जो रूट होता है अगर हम रूट फाइंड करें तो टू आ जाता है, ठीक है। Root twenty five, root sixteen, तो जिनका रूट निकल आता है रूट वाले वो नंबर रैशनल होते हैं और जिनका रूट नहीं निकल पाता है वो रूट वाले नंबर इरेशनल होते हैं। तो अगर हम अंडर रूट ट्वेंटी थ्री को रूट से निकालना चाहें तो नहीं निकलेगा क्योंकि इसके फैक्टर नहीं हो चाहे हो पाएंगे, क्योंकि अंडर रूट ट्वेंटी थ्री के फैक्टर नहीं हो पाएंगे, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, ये इरेशनल हो जाएगा। इसी तरीके से अगर हम इसके सेकंड क्वेश्चन देखते हैं तो उसमें under root two two five है। तो अगर हम under root two two five के फैक्टर करना चाहें तो इसके फैक्टर हो जाते हैं। देखिए टू टू फाइव के जब आप फैक्टर करेंगे तो ये फाइव से कट जाएगा फोर्टी फाइव टाइम, और फाइव से फिर ये कटेगा नाइन टाइम, फिर थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। तो अब जब आपने इसके फैक्टर करे तो five into five into three into three आ गया, तो फाइव बाहर निकल जाएगा क्योंकि इसका पेयर है, और थ्री भी बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यानी कि वो रूट वाला नंबर जिसका रूट फाइंड हो जाता है उस रूट वाले नंबर को क्या बोलते हैं हम, रैशनल बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये रैशनल हो जाएगा। इसी तरीके से अगर हम डेसिमल नंबर में हमें ये देखना हो कि कौन रैशनल होता है और कौन इरेशनल होता है, तो आप ये ध्यान रखें कि पॉइंट वाले यानी कि डेसिमल वाले वो नंबर जिनकी डिवाइड दो या तीन या चार डिजिट तक जाकर रुक जाती है, यानी कि पूरी पूरी ख़त्म हो जाती है, वो डेसिमल वाले नंबर रैशनल होते हैं। क्या हो जाएगा ये, ये रैशनल नंबर हो जाएगा क्योंकि चार डिजिट तक जाकर जो है डिवाइड जो है रुक चुकी है, ठीक है। इसी तरीके से डेसिमल नंबर, वो डेसिमल नंबर भी रैशनल में ही होते हैं जिनके ऊपर बार लग सकता है, ठीक है। अब बार किन नंबर्स के ऊपर लगता है, बार उन डेसिमल नंबर के ऊपर लगता है जिनमें एंड सोन का साइन आ रहा हो और पॉइंट के बाद एक जैसी डिजिट जो है रिपीट हो रही हो। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो four seven eight, four seven eight बार बार आ रहा, आ रहा है, तो फोर सेवन एट के ऊपर बार लग सकता है। तो वो डेसिमल वाले नंबर जिनके ऊपर बार लग सकता है वो भी क्या होते हैं, वो भी रैशनल होते हैं, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगा, रैशनल हो जाएगा। अब अगर हम क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं तो ऐसा डेसिमल नंबर जिसमें एंड सोन आ रहा हो, एंड सोन का साइन आ रहा हो और उसमें बार भी नहीं लग सकता हो, ठीक है, तो वो इरेशनल में जाते हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो वन ज़ीरो आया, फिर वन ज़ीरो ज़ीरो आया, फिर one zero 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 one आया। तो यहाँ पर हम बार नहीं लगा सकते क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें तो वन और ज़ीरो को मिलाएं तो टेन बनना है और वन ज़ीरो ज़ीरो को मिलाएं तो हंड्रेड बन रहा है एक तरीके से। तो यहाँ पर हम बार नहीं लगा सकते हैं, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, ये इरेशनल हो जाएगा।